हलो दोस्तों मेरा नाम है अंकीत और तिलख लगा के स्वागत करता हूँ दिल से स्वागत करता हूँ आपका मेकेनिकल गुरी यूटूब चैनल पर जैसा कि आप जानते हैं भाई आपके लिए खोज-खोज के बहतरीन इंपोर्टेंट और ओरीजिनल अपडेट लेके आ रहे हैं अगर आपका सेलेक्शन होता है 35,400 प्रस टीए डीए ए एचाय ने मिल जाएक इस पर्मनेंट सरकारी नौकरी के दोनाद सीनिया टेकनिकल असिस्टेंट किया वेकेंसी या टेकनीशन की वेकेंसी निकली हुई या ओल ओवर इंडिया से अप्लाय कर सकते हैं डीटेल में हम इसके पूरे नोटिफिकेशन के बारे में बात करने वाले क्या होने वाले eligibility criteria क्या होने वाले selection procedure हर एक important point हर एक important detail आप वस आखी तक मने रही Decir ga मेरे साथ मेरा नाम है अंकित आप देख रह है medication guru चलिए करते हैं यह इस विडिओ को शुरू दोस्तो वीडियो करते हैं इस टिल से एच प्याडा लािक जरूर कर दीजेगा इस वीडियो में वीडियो के साथ मेरी भी हलक होगी जैसा की मैं ने बता है DRDO की तरफ से बड़ी अपडेट आ रही है September 10 Center for Personal Talent Management की तरफ से Senior Technical Assistant और Technician की वेकेंसी निकली हुए जिसके लिए Freshers अब All Over India से अप्लाइ कर सकते हैं Form बनने की Feast मातर 100 रूपे 100 रूपीस रखी गई है Female के लिए SCHT के लिए आपर Form बनने की कोई भी Feast नहीं रखी गई है 1900 से ज़्यादा यहाँ पर वेकेंसी निकली हुए जिसके लिए आप All Over India से अप्लाइ कर सकते हैं सबसे पहले सबसे Important बात Minimum Qualification यहाँ पर BSC, Diploma, ITI बोला गया है अगर आप Diploma किया हुए आप अप्लाइ कर सकते हैं BSC कियो आप अप्लाइ कर सकते हैं अगर आप ITI कियो आप अप्लाइ कर सकते हैं Official Notification अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं DRDO की तरफ से जारी किया गया है Official Notification और Form स्टार्ट होने वाला है 3 September 2022 से 3rd of September से Form स्टार्ट होगा अभी अगस्त चर रहा है अगस्त खतम होगा September आएगा 3 September से DRDO की Official Website पर आप जाके Online Apply कर पाएंगे और Form बनने की Last Date 23rd September 2022 रखी गई है और Date of Eligibility 23rd September 2022 रखी गई है 23 September तक आप Eligible होने चाहिए आप Age Limit में आने चाहिए आपकी Qualification आपके हाथ में होने चाहिए आपका Diploma आपके हाथ में होना चाहिए बहुत ज़्यदे Important है अगर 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 आप Final Year में है तो आप इसके लिए Apply नहीं कर सकते हैं अब हम चलते हैं देखते हैं Official Notification में आगे Diploma अगर आपके पास आ चुका है और अगर आप Age Limit में आते हैं तो आप इसके लिए बिल्कुल Apply कर सकते हैं सबसे पहले Senior Technical Assistant की Vacancy निकली हुई है अगर आपका Selection होगा 35,400 प्लस TADA, HRA मिल जाने वाला है Age Limit की बात करें तो Age Limit यहाँ पर 18-28 साल नहीं होनी चाहिए अब देखते हैं Senior Technical Assistant की कहां कहां कितनी Vacancy निकली हुए Mechanical में सबसे ज़्यादा Vacancy निकली हुए बाकि हम लाइन से इस Notification में बात करेंगे तो पहले Agriculture में जो Vacancy है इसमें B.Sc. डिग्री है Agriculture में आप इसके लिए अप्लाइब कर सकते है चेमिकल इंजिनेरिंघ में तो आप इसके लिए अप्लाइब कर सकते हैं तोटल पोस्ट 3 alzav 2 Chemicalaları का निकली हुए निकली हुए डिप्ल rép rain 1 alzav 19 Chemistry में वेल्हें डिप्लाइब कर सकते हैं Caroline E조яд को ऑप्लाइब कर सकते me सकते हैं, total vacancy 25, unreserved है 8, computer science में vacancy ये B.S.C. degree है, computer science में, या फिर diploma है, computer science में, information technology में तो आप इसके लिए बिल्कुल apply कर सकते हैं, 167 vacancy निकली है, जिसमें unreserved है 72, electrical and electronics में vacancy जिसमें diploma है, अगर आपके पास electrical and electronics में तो आप इसके बिल्कुल apply कर सकते हैं, total vacancy 17, unreserved है 6, electrical engineering में vacancy निकली हुए diploma है, electrical engineering में आप इसके लिए apply कर सकते हैं, total vacancy 68, unreserved है 29, electronics and instrumentation में vacancy निकली हुए diploma है, आपके पास electronics and instrumentation में को आप इसके लिए बिल्कुल apply कर सकते हैं, total vacancy 31, unreserved है 13, electronics और electronics और Electronics and Telecommunication में वेकेंसी निकली हुई है BSC डिगरी है electronics में या फिर डिप्लोमा है electronics में Electronics and Communication में Electronics and Telecommunication में तो आप इसके लिए बिलकुल अप्लाए कर सकते है Total Vacancy 192 आंड डिज़वड रे 83 Instrumentation में वेकेंसी डिगरी है Instrumentation में या फिर डिप्लोमा है आपके पास instrumentation में, instrumentation and control में तो आप apply कर सकते हैं, total vacancy है 17, undeserved है 8 library science में vacancy निकली हुई है, degree है आपके पास science में, plus एक साल का डिप्लोमा है, library science में तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं, total vacancy है 23, undeserved है 11 Mathematics में Vacancy निकली हुए 20 degree है, Mathematics में तब इसके लिए बिल्कुल अप्लाय कर सकते हैं, Total Vacancy 13, Unreserved है 7 Mechanical Engineering में Vacancy निकली हुए Diploma है, Mechanical में, या फिर, Production में, Automobile में, Refrigeration है, Air Conditioning में तब इसके लिए बिल्कुल अप्लाय कर सकते हैं, 294 सबसे ज़्यादा Vacancy Mechanical में है, Unreserved है 135 Medical Lab Technology में Vacancy निकली है, BST degree है, Medical Lab Technology में या फिर, 10 प्लस 2 with Science Subject with minimum 2 years diploma है, Medical Lab और इसके लिए अप्लाय कर सकते हैं, Total Vacancy है 16, Unreserved है 8 Photography में Vacancy निकली है, BST degree है, Photography में, या फिर, Diploma है, Photography में, तब आप्लाय कर सकते हैं, Total Vacancy है 8, Unreserved है 6 Physics में Vacancy निकली है, BST degree है, आपके पास Physics में, तब इसके लिए बिल्कुल अप्लाय कर सकते हैं, Total Vacancy है 32, Unreserved है 15 Printing Technology में Vacancy निकली है, BST degree है, Printing Technology में, या फिर, Diploma है, Printing Technology में, या Printing Engineering में, प्लाय कर सकते हैं, Total Vacancy है 5, Unreserved है 4 तोटल सीनिया टेखनिकल असिस्टेंट की जो वेकेंसी निकली हुई है, वो है 1075, अन्रिजर्व है 474, EWS के लिए यहाँ पर 132 वेकेंसी है, OBC के लिए यहाँ पर 259 वेकेंसी निकली हुई है, ST के लिए यहाँ पर 61 वेकेंसी और SC के लिए यहाँ पर 149 वेकेंसी निकली हुई है, next यहाँ पर technician की post निकली होई जिसके लिए 10th प्लस ITI वाले हैं तो आप इसके लिए बिल्कुल apply कर सकते हैं official notification अभी आप screen पर देख सकते हैं अगर आपका selection होगा 19,900 प्लस टीए लिए HR यह मिल जाएगा age limit 18-18 साल 20 ATS maximum age limit रखे ही गई है 23rd September 2022 तक आप age limit में आने चाहिए 28 साल से जद आपकी उमर नहीं होनी चाहिए essential qualification यहाँ पर 10th प्लस ITI रखा गया है यह minimum qualification यह आपके पास होना ही चाहिए अगर आप इसके लिए interested और apply करना चाहते हैं तो सबसे पहले automobile में vacancy निकली हुई है 10th प्लस ITI है automobile में तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं total vacancy है 5, unreserved है 5 book binder की vacancy है 10th प्लस ITI है book binder में offset machine operator का book binder trade में तो आप इसके लिए apply कर सकते है total vacancy है 20, unreserved है 7 Carpenter की Vacancy है 10th plus ITIA Carpenter में तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं 12 Vacancy है Total जिसमें unreserved है 4 CNC Operator की Vacancy है 10th plus ITIS CNC Operator Trade में तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं Total Vacancy है 9, unreserved में 4 COPA में Vacancy निकली हुए 10th plus ITIS COPA यानिकी Computer Operator and Programming Assistant तो आप इसके लिए apply कर सकते है 139 Vacancy है unreserved है 73 Draftsman Mechanical में Vacancy निकली है 10th plus ITIS है Draftsman Mechanical में तो आप इसके लिए apply कर सकते है Total Vacancy 35, unreserved है 15 DTP Operator की Vacancy निकली है 10th plus ITIS Desktop Publishing Operator Trade में तो आप इसके लिए बिल्कुल एप लिए याटार कर सकते है Total Vacancy है 8, unreserved है 4 Electrician की Vacancy 10th plus ITI या Electrician में, Wireman में, Electrical Fitter Trade में तब इसके लिए बिल्कुल अप्लाइब कर सकते है, Total Vacancy 106, Unreserved 47 Electronics में Vacancy 10th plus ITI या Electronics में, Electronic Mechanic में, Radio and TV में, Mechanic, Radar, Mechanic, IT, Electronic System, Maintenance, Maintenance and Industrial Electronics Trade 113, 130 Vacancy निकली हुई, Unreserved 60 Fitter की Vacancy 10th plus ITI है, Fitter में तब इसके लिए बिल्कुल अप्लाइब कर सकते है, 127 Vacancy निकली हुई है, जिसमें से Unreserved 51 Grinder में Vacancy निकली है, 10th plus ITI है, Grinder में तब इसके लिए अप्लाइब कर सकते है, Total Vacancy 7, Unreserved 5 मचिनिस्ट की वेकंसी निकली हुए 10th प्लस IT है, मिल मेकंसी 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 निकली हुए 10th प्लस प्लस आइटे ऐ प्रेंट से कल्ड़ए कर सकते हैं टोल वेकंशी ए फिरी अन डीज़ाइड है सिंगल फोटोग्राफर में दिटाफ़ झो टेंट में आईटेल के लिए उंडिचाल आयॲेकर सकते हैं Sheet Metal Worker के अंदर Vacancy निकली हो 10th प्लस ITA, Sheet Metal Worker Trade में तो आप अप्लाय कर सकते है, Total Vacancy 14, Unreserved 3 Terminal की Vacancy निकली हो 10th प्लस ITA, Turner Trade में तो आप अप्लाय कर सकते है, Total Vacancy 45, Unreserved 17 Welder की Vacancy निकली हो 10th प्लस ITA के अपने Welder Trade से तो आप अप्लाय कर सकते है, Total Vacancy 50, Unreserved 28 तो ITI वालों के लिए 826 वेकैंची निकली हूँ जिसमों धाँ unreserved है 389 EWS में निकली हूँ यह वेकैंची 79 OBC में वेकैंची निकली हूँ 193 ST में वेकैंची निकली हूँ 66 SC में वेकैंची निकली हूँ 99 तो अगर आपने ITI किया हुआ या फिर डिप्लोमा की हो या फिर PSC किया हुआ है या minimum qualification आप apply कर सकते हैं higher qualification eligible नहीं है फिर से आपको बता दू form बनने की fees मातर सौरो पहंड़ रूपिस रखी गई है जंबरल वालों के लिए SCST woman candidates के लिए form बनने की कोई भी fees नहीं रखी गई है अगर आप इसके लिए apply करते हैं तो यहां पर पहले CBT होने का है दोनों में ही होगा डिप्लोमा वालों कभी CBT होगा ITA वालों कभी CBT होगा उस बारे में notification में आगे में बताया गया है लेकिन उससे पहले हमको बताया गया एक्जाम के सेंटर के बारे में तो एक्जाम के सेंटर आपको CBT के लिए all over इंडर में मिल जाएंगे 39 सेंटर all over इंडर में lot किये गए हैं हर metro city हर बड़ा शहर में आपको एक्जाम के सेंटर या पर मिल जाने के हैं अब हम सेलेक्शन पोसीजर के बारे में बात करते हैं सबसे पहले senior technical assistant की जो वेकेंसी है इसमें दो एक्जाम होंगे दो CBT होंगे टीयर वन होगा एक टीयर टू होगा आपको पहले टीयर वन क्लियर करना पड़ेगा जो screening के रूप में होने वाला है और टीयर टू में आपक की qualifying nature का होने वाला है एक्जाम के pattern के बारे में भी हमें बता दिया गया है पहली में बता दू कि इसमें कोई भी negative marking नहीं होने वाली है इस exam में कोई भी negative marking नहीं होने वाली official notification में हमें बता दिया गया है senior technical assistant की vacancy के लिए जो पहला एक्जाम होगा CBT screening के लिए वा common रहेगा सब post code के लिए इसमें aptitude, general intelligence and reasoning, general awareness, English, general science वगर के आपको 120 question देखने को मिलेंगे 120 mask का ये paper होगा 90 minutes का 90 minutes का आपको इसके लिए time मिलेगा जबकि जो second CBT होने वाला जिसमें final selection होगा HTA की post के लिए इसमें आपका branch से related subject से आपको question देखने को मिलेंगे आपका जो branch है आप mechanical वाले तो mechanical से related, electrical है तो electrical से related आपके branch related आपको 100 question देखने को मिलेंगे 100 mask का पेपर होगा 90 minutes का आपको समय यहाँ पर मिलने का है Tier 1 exam यानि कि पहले CBT है वह screening type का है Tier 1 exam होगा 1-8 के ratio में लोगों को shortlist किया जाएगा Tier 2 exam यानि कि जो दूसरा CBT होना है उसके लिए next ITI के लिए बात करें तो ITI का पहले CBT होगा उसके बाद trade test होगा, trade test जो qualified nature का है CBT जो होने का है उसमें aptitude, general intelligence, reasoning, general awareness, English language और trade से specific आपके branch से, आपके trade से specific, आपके post से specific question आपको CBT 1 में ही पूच दिये जाएगा अगर आप technician के लिए apply करते हैं तो 40 marks non-technical आएगा, 50 marks आपका post, आपके discipline से related question आपको 50 marks से देखने को मिलेंगे, total 120 marks 90 minutes का आपको time मिलेगा, यह clear हो जाएगा तो उसके बाद आपका trade test होने का है, जो की qualified nature का होने का है, आपको tier 1 exam clear करना पड़ेगा, उसके बाद 1 is to 8 के ratio में लोगों को trade test के लिए यहाँ पर ग 23rd of September 2022, इस form बनने को last date रखी गई है, कोई भी negative marking नहीं होने वाली, इसके online exam में minimum qualification आपके पास होना चाहिए, अगर आप interested apply करना चाहते हैं, तो official notification की link apply करने की link आपको नीचे description पर मिल जाएगा, आप एक बर जरूर चेक कर लिजेगा, क्या आप इसके लिए इंटेड है, क् कमेंट्स में आपको इस वीडियो कैसा लगा भाई, जरूर बताईएगा, मुझे उमीद है आपको इस वीडियो पसंद आया हो, अगर पसंद आया, लाइक जरूर करना भाई, इसे शेर कर देना अपने दोस्तों के साथ, मेकेनिकल गूरी यूटुब चैनल को अभी तक कर दीजे क्योंकि मैं आपके लिए रोल लेटर स्टप्टिट लेकर आता रहता हूं, बहुत जब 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 मिलेंगा भाई लोग, जय जवान, जय किसान